हाय बच्चा party, welcome to CUET Adda247। My name is Harsh and I am a business studies mentor. यार आप लोगों के पेपर अब बहुत ज्यादा नजदीक है और आप लोगों के मन में एक सवाल आ रहा है कि सर हम लोगों ने पढ़ तो सब कुछ लिया है, लेकिन किस तरीके से हम इन आखिरी 10 दिनों को ऐसे यूटिलाइज करें, आखिरी के 10-11 दिनों को ऐसे यूटिलाइज करें, ऐसे पढ़ाई करें कि भाई हमारे सेवन, अ, सेवन हंड्रेड प्लस तो स्कोर बनी जाए। यानी कि अगर मैं दिल्ली यूनिवर्सिटी टारगेट कर रहा हूं तो मेरा नॉर्थ कैंपस तो फाइनल हो ही जाए, कुछ ऐसा हमको बताइए। तो यार आज की क्लास में ना ये जो सेशन रखा गया है, तो बेटा आज के इस सेशन में मैं आपको बताऊंगा कुछ बेसिक कैलकुलेशंस कि आखिरी के 10 दिनों में आप लोग क्या कर सकते हो। बेसिक कैलकुलेशंस हैं, फॉलो करेंगे तो 700 प्लस का टारगेट थोड़ा और इजी हो जाएगा, आप इजीली वहां तक पहुंच सकते हो। ठीक है, सबसे पहले मैं आपको बताता हूं कि आपकी करंट स्टेज क्या है, करंट सिचुएशन क्या है। देखिए आप लोग अपनी परफॉर्मेंस को लेकर थोड़ा सीरियस तो होगे और पढ़ाई भी, प्रिपरेशन भी अच्छे तरीके से कर रहे होगे, लेकिन अधिकतर बच्चों की, मैं कहता हूं 90% बच्चों की यहां पे जो सिचुएशन है वो ये है कि सर सिलेबस हमारा कंप्लीट हो चुका है, क्योंकि बेटा आप जानते हो कि आज 4 या 5 मई है, 3 4 5 तारीख हो रही है एंड आपका पेपर 15 मई से है। तो यार अब ये आखिरी के 10 दिन ऐसा क्या किया जाए। सिलेबस की बात की जाए तो वो आपका कंप्लीट हो चुका होगा, आपने, अ, पढ़ लिया होगा अच्छे से, चाहे वो अकाउंट्स हो, बीएसटी हो, इकोनॉमिक्स हो, फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ्स, कुछ भी हो, ठीक है, पढ़ चुके हैं जितना पढ़ना था। बहुत, अ, अ, सारे बार जो है हमने कंटेंट को अच्छे तरीके से कवर कर लिया, सारे कीवर्ड्स देख लिए, सारे फॉर्मूले याद हो चुके हैं। हम लोग क्या कर सकते हैं, आखिरी के 10 दिनों में दो काम कर सकते हैं। काम नंबर 1, आपको रिवीजन करना बचा होगा। अच्छा, रिवीजन बच्चे हमेशा आखिरी के दिनों के लिए बचा के रखते हैं, यानी कि पेपर से 1-2 दिन पहले। अ, एग्जाम्पल के तौर पे आपका इकोनॉमिक्स का पेपर 16 को है तो आप इकोनॉमिक्स का रिवीजन 15 को कर लोगे, 14 को कर लोगे, 13 को कर लोगे। बिजनेस स्टडीज अकाउंट का 17 को है तो 16, 15, 14, कुछ इस तरीके से आप रिवीजन करोगे एक, एक दो दिन पहले। और दूसरा जो सबसे मेन काम है वो आपका अभी पेंडिंग होगा, वो है प्रैक्टिस, यानी कि अभी आपने क्वेश्चन नहीं लगाए होंगे उतने जितने आपको लगा लेने चाहिए, राइट। तो ये आपकी करंट सिचुएशन है। मोर देन 90% ऑफ स्टूडेंट्स इस समय, अ, इसी सिचुएशन में होंगे। तो उन्हीं के लिए कुछ बेसिक कैलकुलेशन आपको कुछ ऐसा समझाने के लिए लाया हूं कि आप थोड़ा सा अपनी परफॉर्मेंस को और बेहतर बना सकते हैं। सबसे पहले जब बात करते हैं CUET के पेपर की, कॉम्पिटिटिव एग्जाम है, यानी कि एक्यूरेसी, टाइम मैनेजमेंट और कॉन्फिडेंस, तीनों चीजों की जरूरत पड़ने वाली है। भाई टाइम मैनेज कर लिया लेकिन क्वेश्चन गलत कर दिए, 45 मिनट के क्वेश्चन पेपर में दे दिया, 45 मिनट में, 45 मिनट्स में हो गया, लेकिन गलतियां हो गई, निगेटिव मार्किंग है, एक्यूरेसी फिर दिक्कत करेगी। अगर एक्यूरेसी बहुत सही है और टाइम बहुत ज्यादा लगा रहे हैं, पेपर छूट जाएगा, वो भी दिक्कत की बात है। अगर दोनों सही है और कॉन्फिडेंस ही नहीं आ रहा है कि सर हमसे तो कुछ हो ही नहीं पाएगा, हम तो पेपर में अच्छा कर ही नहीं सकते हैं, हम आपसे पढ़ते हैं क्वेश्चन लग जाते हैं, अपने आप से हमसे लगते ही नहीं है, कुछ ऐसा अगर आपके मन में डर है तो ये तीनों ही प्रॉब्लम्स को ओवरकम करने की जरूरत है। इन तीनों ही प्रॉब्लम्स पे ग्रीन फ्लैग लगाने की जरूरत है कि हाँ भाई इन तीनों प्रॉब्लम्स को डन कर लिया है, और इसके लिए आपके पास मात्र और मात्र 10 दिन का समय बचा हुआ है। चलिए, तो ये हो गई बात कि किस पे किस पे काम करने की जरूरत है। अगर मैं बात करता हूं अब सब्जेक्ट की, जिन सब्जेक्ट को फोकस करके मैं आज आपको स्ट्रेटजी बताने वाला हूं, उन सब्जेक्ट की बातें कर लेते हैं।
सबसे पहला आता है आपका अकाउंट्स। देखो यार, अकाउंट्स में मिलते हैं 60 मिनट, करने हैं 40 क्वेश्चन, बेसिक कैलकुलेशन बता रहा हूं, करने होते हैं 40 क्वेश्चन। और अगर मैं देखता हूं कि एक क्वेश्चन करने में कितना टाइम मिलेगा, डेढ़ मिनट का, यानी कि अकाउंट्स की अगर कोई न्यूमेरिकल प्रॉब्लम भी होगी तो आपको डेढ़ मिनट में पढ़ना है और उसका आंसर लिखना है। और ध्यान रखिएगा, डेढ़ मिनट में तब बता रहा हूं जब आप बाकी के 10 क्वेश्चन को पढ़े ही ना। अगर आप 50 क्वेश्चन पढ़ने का टाइम लगाएंगे तो वो और कम हो जाएगा। मैंने क्या रखा है, 60 मिनट 40 क्वेश्चन करने हैं, लेकिन ध्यान रखिएगा 50 क्वेश्चन पढ़ेंगे तब तो ये डिसाइड करेंगे ना कि करने कौन से हैं और छोड़ने कौन से हैं, तो वहां भी आपका टाइम जाएगा। हालांकि उस टाइम को अभी मैंने यहां पे नहीं लिया है, आप उसको अपने माइंड में ले सकते हैं कि हाँ भाई वहां पे टाइम जाएगा। यानी कि आप देख रहे हैं कि टाइम कितना कम मिल रहा है एक क्वेश्चन को करने का, गलतियां होने के चांसेस टाइम कम होने की वजह से बढ़ जाता है। बीएसटी की बात करते हैं भैया, 45 मिनट मिलते हैं और कम समय मिलता है, 40 क्वेश्चन करने हैं, समय और कम हो गया, पर क्वेश्चन पे 1.2 मिनट। और इकोनॉमिक्स का सिनेरियो बिल्कुल अकाउंट्स के जैसा ही है, अगेन वही 60 मिनट 40 क्वेश्चन, डेढ़ मिनट हर क्वेश्चन करने के लिए, यानी कि समय तो कम मिलेगा, टाइम मैनेजमेंट पे काम करना पड़ेगा, कॉन्फिडेंस को तो इंक्रीज करना पड़ेगा। ये हो गया बेसिक कैलकुलेशन आपके मिनट्स की कि कितने मिनट आपको एक क्वेश्चन करने में लगाने चाहिए। ध्यान रखिएगा, अगर आप इससे ज्यादा टाइम लगाएंगे तो इसका मतलब कोई और क्वेश्चन होगा वो आपसे छूटेगा। ठीक है, चले ये हो गई बेसिक कैलकुलेशन। अब इन 11 दिनों में क्या कर सकते हैं उसके बारे में बात करते हैं। अब चलिए मान लेता हूं मैं एक स्टूडेंट हूं और मेरे पास 11 दिन का समय बचा हुआ है और सिलेबस मेरा कंप्लीट हो चुका है, मुझे रिवीजन करना है। मैं अपने लिए जब स्ट्रेटजी बनाऊंगा, ये बिल्कुल जब मैं अपने लिए बनाता वैसी स्ट्रेटजी है भैया जो मैं फॉलो करता। ठीक है, देखो तीन सब्जेक्ट हैं, बीएसटी, अकाउंट्स और इकोनॉमिक्स। मैं कहता हूं कि चलो मैं मान के चलता हूं कि भाई 24 घंटे के दिन में मैं अगर 8-10 घंटे पढ़ने की भी ठानता हूं, चलो मैं 10 घंटे भी नहीं लेके चल रहा, मैं तो ये कह रहा हूं कि मैं बीएसटी के दो मॉक डेली लगाऊंगा, एक सुबह एक शाम, अकाउंट्स के दो मॉक डेली सुबह शाम, और इको के दो, दो मॉक डेली सुबह शाम। सर मिक्स लगाने को क्या मतलब क्यों कह रहे हो, दवाई की तरह क्यों फील करवा रहे हो सुबह शाम? क्योंकि बेटा जब सुबह शाम दो बार लगाओगे ना, क्या होगा कि टाइम गैप भी मिलेगा, माइंड थोड़ा फ्रेश भी होता है और मॉक लगाने में मजा भी आती है, और मिक्स सब्जेक्ट करोगे तो इंटरेस्ट बना रहेगा, बोर नहीं होगे। तो दो मॉक में सिंपल, दो मॉक तो हर बच्चा लगा सकता है ना, दो मॉक डेली मान के चल रहा हूं, तो यानी कि आप छह मॉक डेली लगा रहे हो तीन सब्जेक्ट के, बेसिक कैलकुलेशन। दो मॉक के अगर आप अब आप कहोगे सर दो मॉक डेली कैसे मैनेज होगा, मैं कहता हूं कैसे मैनेज होगा, बताता हूं आपको। आपने बीएसटी का मॉक लगाया, आपने समय दिया 90 मिनट का, 45 इंटू टू। आपने अकाउंट्स का मॉक लगाया दो घंटे का समय 60 मिनट के हिसाब से, और इको का मॉक लगाया आपने दो घंटे और दिए। कैलकुलेट करिए कितना टाइम हुआ, दो घंटे दो घंटे चार, और ये हो गया आपके डेढ़ घंटे। मात्र और मात्र पांच घंटे आपसे पढ़ने के लिए मैं बोल रहा हूं, पांच घंटे रिवीजन करने के लिए और क्वेश्चन को देने के लिए बोल रहा हूं। और एक दिन में पांच घंटे आपके लिए मुश्किल नहीं है, ये साढ़े पांच घंटे आपके लिए मुश्किल नहीं है, ये बात आप भी जानते हो।
ठीक है ना। साढ़े पांच घंटे निकालना आज की डेट में CUET के एस्पिरेंट के लिए कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, कोई मुश्किल काम नहीं है, ठीक है। अब बात करते हैं भैया क्वेश्चन की। जब भैया आप बीएसटी अकाउंट्स और इकोनॉमिक्स का मॉक लगाओगे तो 100-100 क्वेश्चन डेली करोगे। अब आप लगाइए कि भाई 300 क्वेश्चन आप डेली अटेम्प्ट कर रहे हो बेटा, 300 क्वेश्चन डेली अटेम्प्ट कर रहे हो, ठीक है ना, 300 क्वेश्चन डेली। अभी मैं नहीं कह रहा हूं कि भाई आप मॉक ऑफलाइन लगा लो या ऑनलाइन, मैं ऑनलाइन भी रिकमेंड करूंगा, अभी आपको ऑफलाइन भी रिकमेंड करूंगा। अब आप सोचिए आप डेली 300 क्वेश्चन लगाएंगे, आखिरी के 11 दिनों में 3300 क्वेश्चंस के साथ आप अपनी पढ़ाई को एंड करेंगे और पेपर दे के आएंगे। मुझे बता सकता है कोई बच्चा कि जब वो 3300 क्वेश्चंस लगाएगा आखिर के 11 दिनों में तो उसकी परफॉर्मेंस का क्या लेवल होगा? होगा ना बढ़िया लेवल होगा ना, ऑब्वियसली बातें होगा यार। 3300 क्वेश्चन कम नहीं होते हैं और 3300 क्वेश्चन में रिवीजन बहुत तगड़ा हो जाएगा भाई, जब क्वेश्चन करोगे, गलत होंगे, देखोगे, ठीक है। चलो मैं मान लेता हूं कि आपने आधा एक घंटा एनालाइज करने में लगा दिया कि गलतियां कहां हो रही हैं, ठीक है, फिर भी बेटा छह साढ़े छह घंटे कोई इशू वाली बात नहीं है। आज एक बच्चा अगर देता है 11 दिन तो आप आराम से ऐसे मैनेज कर सकते हो, थोड़ी एक्स्ट्रा पढ़ाई करके, और आपका फिर पेपर हो जाएगा। करेक्ट है, ये बात मैं मान के चल रहा हूं, ठीक है। तो आप 3300 क्वेश्चंस लगाने के लिए तैयार हैं या नहीं है, ये आपको सोचना है, ठीक है। अब सर ये चीजें मिलेंगी कहां, ये चीजें आ, अगर हम अगर हम आप मेरी इस बात से एग्री कर रहे हो कि हाँ भाई रिवीजन करना है, प्रैक्टिस करना है और ये स्ट्रेटजी आपको ठीक लग रही है, इन that case मैं आपको ले चलता हूं एक ऐसी चीज की तरफ जहां पे आपको ये सारी चीजें मिलती हैं, और वो है अड्डा 24/7 की एप्लीकेशन। अब जैसा कि आप यहां पे देख रहे हैं कि ACE offline mock test series launch हुई, जहां पे कॉमर्स डोमेन, इंग्लिश लैंग्वेज और जीटी सब कुछ आपको मिल रहा है। अब देखिए प्रीवियस ईयर की किताबें भी मिल रही हैं, इसीलिए कह रहा हूं चाहे ऑफलाइन लगाओ चाहे ऑनलाइन लगाओ, तुम्हारी मर्जी। अब यहां पे आपको 30 ऑफलाइन टेस्ट और 40 से 40 के लगभग आपको ओएमआर शीट मिलेगी। ओएमआर शीट पे बैठ के प्रैक्टिस करते रहना, ठीक है, 60 मिनट के समय में। एक तो हो गई ये बात। आपके सामने offline test series, offline mock test series का जो है आपके पास ऑप्शन है, ऑफलाइन है और mock test है। सो ऑफलाइन का मतलब आपके घर तक डिलीवर हो जाएगी, प्रिंटेड एडिशन यहां पे आपको मिलेगा। और दूसरा आपके पास ऑप्शन ये है कि भाई आप ऑफलाइन भी प्रैक्टिस कर लो और ऑनलाइन भी प्रैक्टिस कर लो, आप हाइब्रिड ले लो। अब उससे क्या होगा कि भाई ऑनलाइन आप जो है खरीदोगे और ऑनलाइन करना शुरू करोगे, फिर बाकी आपकी चीजें घर तक पहुंच जाएंगी। अब अगर मैं बात करता हूं भैया अल्टीमेट क्वेश्चन सीरीज की, तो अल्टीमेट क्वेश्चन सीरीज में देखो ये ये सिनेरियो है कि अल्टीमेट क्वेश्चन सीरीज भी लॉन्च हो रही है, ये एक बैच है प्रॉपर, यहाँ पे आपको ऑनलाइन टेस्ट भी मिल जाएंगे और पढ़ाई करने को भी मिल जाएगा, तो सारे टीचर से भी आप पढ़ लोगे। मान लेते हैं कि हर टीचर की डेढ़ घंटे की क्लास हो रही है, तो लो आपका और बेनिफिट, आपको हर दिन डेढ़ घंटे का जो है ना जो टाइम है वो और मिल जाता है। टीचर के साथ पढ़ोगे तो मन भी लगता रहेगा। तो तीनों ऑप्शन आपके पास है, आप तीनों ऑप्शंस पे गो ऑन कर सकते हो। मैं लास्ट में आपको ये बताता हूं कि बेटा पक्का 100% मेरी बात मानेंगे कि ये स्ट्रेटजी काम करेगी। जब आप 11 दिन बाद 3300 से ज्यादा क्वेश्चन लगा के निकलोगे ना, आप कहोगे अच्छा टीचर से अगर आप पढ़ना चाहते हो, अगर आप क्वेश्चन करना चाहते हो, उससे क्या होगा, टीचर्स का अप्रोच मिलेगा। एग्जाम्पल के तौर पे जब मैं आपको बीएसटी के क्वेश्चंस कराऊंगा तो मैं आपको अप्रोच बताऊंगा कि किस तरीके से केस स्टडी के क्वेश्चन सॉल्व करने चाहिए। जब एक, जब प्रिंस सर पढ़ाएंगे वो इको का बताएंगे, अमन सर अकाउंट्स का बताएंगे, ऐसी सारे टीचर्स आपको अपना अपना अप्रोच बताएंगे कि उनके सब्जेक्ट में किस तरीके से सही से क्वेश्चन सॉल्व हो सकते हैं।
चलिए लास्ट में आपको बता देता हूं कि भाई किस तरीके से आप एनरोलमेंट कर सकते हो अपने बैचेस में या टेस्ट सीरीज में। आप ऑल कोर्सेज पे जाओ, आप यूजी पीजी एंट्रेंस एग्जाम पे जाओ, अड्डा 24/7 का ऐप इंस्टॉल करने के बाद आप cuet ug पे जाके CUET कॉमर्स पे जा सकते हैं। ये देखिए सबसे पहले ये आपका बैच है, ठीक है। बैच शुरू कब से हो रहा है? बैच आपका बेटा शुरू हो रहा है कब से, कब से शुरू हो रहा है? 6 मई से शुरू हो रहा है। आपके पास संडे तक का समय है, 5 मई तक का एनरोलमेंट कर लीजिए, 6 मई से पढ़ना शुरू करिए, ठीक है। और यहां पे आपको क्या करना है बेटा, कूपन कोड लगाना है and that, that is Y seven six nine. जैसे ही आपने कूपन कोड लगाया तो आपने देखा कि यहां पे, चलिए वाई सेवन सिक्स नाइन लगा के देखते हैं और देखते हैं कि भैया हमको डिस्काउंट मिल गया। अब ये बैच आपका one four nine nine, one four nine nine का पड़ेगा। मान लो 11-12 दिन है तो आप डेली 100 रुपए खर्च कर रहे हो, लेकिन पढ़ाई बढ़िया तरीके से कर रहे हो, ठीक है। तो ये हो जाता है आपका बैच। अब मैं आपको दिखाता हूं कि भाई वो एस टेस्ट सीरीज ऑफलाइन वाली आपको कहां मिल जाएगी। तो जब आप एस टेस्ट सीरीज पे जाओगे, देखो यहां पे ऊपर जाओ थोड़ा और थोड़ा और ऊपर जाओ और यहां पे देखो ये तुम्हें मिलता है, ये देखो ACE offline mock test series English language GT और कॉमर्स डोमेन। आप इसको भी एनरोलमेंट कर सकते हो। अब बाय नाउ पे क्लिक करोगे, कूपन कोड एंटर कर लो Y seven six nine S, और जैसे ही अप्लाई करिया तो ये देखो यहां पे, हाँ ध्यान रख लेना, टेस्ट सीरीज में एनरोलमेंट करने का कूपन कोड है वाई सेवन सिक्स नाइन, छोटा सा एस लगा देना आखिरी में, तो तुमको यहां भी 17% का डिस्काउंट और 1000 रुपए में चीजें मिल गई। और जब बैच लेना है तो वाई सेवन सिक्स नाइन, ठीक है ना बेटा। तो आप इस बेसिक इंस्ट्रक्शन को फॉलो करें और इस स्ट्रेटजी पे पक्का काम करें, है ना। मैंने आपको ये बताया कि आपको करना क्या है, स्ट्रेटजी बता दी और चीजें बेस्ट कहां मिल जाएंगी, वो यहां मिल जाएंगी। बेस्ट क्वेश्चंस, बेस्ट एक्सप्लेनेशन और बेस्ट रिसोर्सेज आपके घर तक पहुंचेंगे, प्रैक्टिस कर सकते हैं, राइट। तो आई होप कि बच्चा पार्टी आप लोगों को सब कुछ समझ में आ चुका होगा। और लास्ट में अपना एक बार कोड लिख देता हूं, है ना। अगर आपको बेटा चाहिए, मान लीजिए आपको लगाना है आपका ये, अ, बैच लेना है तो वाई सेवन सिक्स नाइन आप लगा सकते हो। और अगर टेस्ट सीरीज में एनरोलमेंट करना है तो Y seven six nine S, Y seven six nine S. समझ गए ना बात को? चलो फिर ठीक है, thank you very much, all the very best. अब आपके एग्जाम्स के लिए, आपके एग्जाम नजदीक आ रहे हैं, कॉन्फिडेंस को बढ़ाए रखो, स्ट्रेस को कम करते रहो, एंशियसनेस को अपने पास मत भटकने देना, पढ़ाई करते रहो, हंसते रहो, बढ़ते रहो। मिलते हैं किसी अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, bye bye and have a great day.